में हिंसा के बाद से कर्फ्यू लगा दिया गया है। 2 अगस्त तक इंटरनेट सेवा बंद कर दी गई है। न केवल नूंह में, आसपास के जिलों में भी कर्फ्यू लगा दिया गया है। स्कूल कॉलेजेस बंद कर दिए गए हैं, एग्जाम्स को रद्द कर दिया गया है। लेकिन तनाव ना बढ़े, इसी के मद्देनजर ये फैसला लिया गया।
और नूंह में हिंसा हुई तो दंगाइयों ने नलखड़ मंदिर के पास खड़ी गाड़ियों में भी आग लगा दी। वो तस्वीरें भी दिखाएंगे, लेकिन फिलहाल ये नूंह की तीन तस्वीरें आप देख रहे हैं। देखिए, कल ये हिंसा भड़की थी। नूंह में हिंसा के निशान इन गाड़ियों के जलने के जरिए आप देख रहे हैं। नूंह में भारी मात्रा में सुरक्षा बल की तैनाती की गई है और पुलिस तो पहले से ही तैनात है। धारा 144 लागू कर दी गई है। हालांकि नूंह के अंदर तो कर्फ्यू लगाना पड़ा है। स्कूल कॉलेज जैसा कि पयोधी ने बताया बंद है, एग्जाम रद्द कर दिए गए हैं।
के नूंह में नलर के जो मंदिर है वहां से धार्मिक शोभा यात्रा निकलनी थी। काफ़ी लोग यहां पर इकट्ठा थे और तस्वीरें मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि क्या हालात उस समय रहे होंगे जब दंगाइयों की भीड़ ने यहां पर हमला कर दिया। ये बोतलें पड़ी हुई हैं जो साफ तौर पर बता रही हैं कि जैसा कहा गया था कि पेट्रोल बमों से हमला किया गया, साथ ही साथ गोलियां भी चलाई गई। यहाँ पे तमाम बोतलें पड़ी हुई हैं और ये जो तमाम जो राख आप देख रहे हैं इधर तक, ये सारी गाड़ियों की राख है जिनको क्रेन के ज़रिए उठाकर ले जाया जा रहा है। हरियाणा का ये mewat का नूंह का इलाका है और यहाँ पर सीधे तौर पर जो राख है वो पड़ी हुई है। यहाँ पर जो धार्मिक यात्रा में शामिल होने के लिए लोग आए थे वो यहाँ पर मौजूद थे और चारों तरफ जो टायर जले हुए हैं, तमाम गाड़ियाँ जली हुई हैं। यहाँ पर जो भी गाड़ियाँ थी उन सभी को जला दिया गया है। देख सकते हैं कि मंजर क्या रहा होगा जिस समय ये पूरी दंगे की वारदात हो रही थी। सामने मंदिर है जहां पर धार्मिक यात्रा में शामिल होने के लिए लोग आए थे। अब ये तमाम जो गाड़ियां हैं ये पूरी तरह से जल चुकी हैं, जिनको क्रेन के ज़रिए प्रशासन उठाकर ले जा रहा है। सिर्फ लोगों की गाड़ियां नहीं बल्कि जो सरकारी गाड़ियां भी थी, जो पुलिस की गाड़ियां हैं, उनको भी दंगाइयों ने आग के हवाले कर दिया। ये जो पूरा इलाका है mewat का, <clears throat> ये संवेदनशील माना जाता है। इस यात्रा को लेकर पहले भी अलर्ट था। दोनों पक्षों के द्वारा जो है वो वीडियो मैसेज जारी किए गए थे। सीधे तौर पर प्रशासन ने समय रहते कार्रवाई अगर की होती तो इस तरह की घटना ना होती।
सोना में स्थिति आज सामान्य जरूर है, लेकिन जो कुछ कल हुआ उसके निशान आज देखने को मिल रहे हैं। तस्वीरों में आप देखिए, एक अस्पताल को निशाना बनाया गया, इसके अलावा बाइक की एक दुकान उसको निशाना बनाया गया, जो ऑटो है उसको निशाना बनाया गया, छोटी छोटी दुकानों को भी निशाना बनाया गया। ये जो रोड है वो पलवल रोड है और पलवल रोड पे भी काफ़ी ज़्यादा दंगाइयों ने एक तरह से दुकानों को निशाना बनाया। हालांकि इस जगह पर जो नुकसान हुआ है वो सिर्फ दुकानों को ही नहीं बल्कि मकानों को भी निशाना बनाने की कोशिश की गई है, अस्पतालों को भी निशाना बनाया गया। आप देखिए तस्वीरों में देखिए, अभी तमाम दुकानें जो हैं यहाँ पर बंद ज़रूर हैं, लेकिन यहाँ पर दंगाई जब पहुँचे तो ईंट पत्थर के साथ में पहुँचे। आप तस्वीरों में देख सकते हैं, ईंट पत्थर के साथ में पहुँचे और यहाँ पर देखिए इस तरह की दुकानों में घुस करके कितना नुकसान किया है। ये एक सलून शॉप है, सलून शॉप के अंदर शीशे को तोड़ा गया, दुकानों के अंदर देखिए सीट्स हैं उसको नुकसान पहुंचाया गया। तो कुल मिलाकर के माल को काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर क्षति हुई है। आप देखिए तस्वीरों में ये एक सलून शॉप है, उसको यहाँ पर निशाना बनाया गया। आइए आगे चलते हैं, आगे अभी आपको दिखाते हैं। ये देखिए कांच के कांच, देखिए कांच काफ़ी बिखरे हुए हैं। एक बाइक यहाँ पर जला दी गई, ये आप तस्वीरों में देख सकते हैं। ये एक बाइक जो है इस रोड पे जला दी गई। ये सोहना रोड है और सोहना से पलवल जाने वाली जो रोड है उसको निशाना बनाया गया था। तो इन भैया की शॉप है ये। कितने बजे आए थे ये लोग?
ये आए छः साढ़े छः बजे के करीब हुए।
आप दुकान में थे?
मैं तो साढ़े चार बजे बंद करके चला गया था।
अच्छा, फिर दुकान को खोला गया है क्या?
तोड़ा गया है, देख लोक लगा।
शटर को देखिए, यहाँ से शटर को तोड़ा गया है, ताले लगे हुए थे, उसके बावजूद शटर को तोड़ करके बाकायदा नुकसान पहुंचाने की कोशिश की गई है। तो पूरे सोहना में एक तरह से लूटपाट हुई है और जो शोरूम्स थे उनको निशाना बनाया गया है। ये जो है स्थिति है अभी फ़िलहाल सोहना की। सोहना में अभी शांति है, लेकिन जो कल कुछ हुआ चार बजे से रात दस बजे के बीच में, वो पूरा का पूरा तांडव था। और पुलिस जो है अभी तक कितनी गिरफ्तारियां की है पुलिस ने, इसके बारे में फ़िलहाल कोई जानकारी नहीं है। लेकिन ये ज़रूर है कि यहाँ पर जो कुछ भी हुआ है वो एक तरह से फेलियर भी माना जा रहा है, यहाँ के स्थानीय लोग ये भी कह रहे हैं। वीडियो जर्नलिस्ट जैनेन्द्र के साथ सैयद आमिर हुसैन, न्यूज़ नेशन, सोहना। हरियाणा के नूंह जिले में जिस तरह से हिंसा भड़की, ब्रिजमंडल यात्रा पर पथराव हुआ, उसके बाद ये हिंसा बढ़ती चली गई और उसके बाद सोहना तक ये हिंसा पहुंच गई है। इस समय हम सोहना में मौजूद हैं और कल जिस तरह से यहाँ पर तांडव हुआ है उसकी तस्वीरें आपको हम दिखा रहे हैं। यहाँ पे आप देखिए कई दुकानों को यहाँ पर निशाना बनाया गया है। बताया जा रहा है कि इस इलाके में सबसे ज़्यादा हिंसा हुई थी। खासतौर पे दोनों पक्ष के लोग यहाँ पर इकट्ठा हुए थे, पथराव हुआ था उनके बीच में और उसके बाद दुकानों को आग के हवाले कर दिया। आप तस्वीरों में देख सकते हैं, कुछ दुकानें आप यहाँ पर देख रहे हैं। जिस तरह से हिंसा हुई है उसके चलते जो है कई लोग गंभीर रूप से घायल हुए हैं। पथराव के चलते कई पुलिसकर्मी घायल हुए हैं और ये भी बताया जा रहा है कि दो पुलिस कर्मी जो हैं, जो होमगार्ड थे, उनकी इसमें मौत हो गई है। आपको दिखाते हैं वो निशान कि किस तरह से यहाँ पर गाड़ियों को आग के हवाले कर दिया गया। बताया जा रहा है कि पेट्रोल बम का जो है इस्तेमाल किया गया और अभी भी देखिए यहाँ से यहाँ से देखिए धुआं अंदर से निकल रहा है। कुछ जगहों पे अभी भी आग अंदर बताया जा रहा है लगी हुई है। ये दुकान थी एक, यहाँ से अंदर से धुआं निकल रहा है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि अभी भी यहाँ पर आग अंदर बताया जा रहा है लगी हुई है। तो इस तरह से दुकान को आग के हवाले किया गया और कई वाहनों को जो है आग लगा दी गई। यहाँ पे आप देखिए एक स्कूटी जो है उसको आग के हवाले कर दिया गया। ये आप देश तस्वीरों में देख सकते हैं। ये कल की घटना है और कल जिस तरह से हिंसा यहाँ पर भड़की, पहले नूंह में जब ब्रजमंडल यात्रा पर पथराव किया गया, ऐसी खबरें आई और उसके बाद वो हिंसा तेज़ होते होते जब ये यहाँ तक पहुँची सोहना तक, तो कुछ सोहना के कुछ संगठन जो थे वो इकट्ठा हुए और उसके बाद यहाँ पर जो है पुलिस ने अब फिलहाल चौकसी बढ़ा दी है। लेकिन आप देखिए कई दुकानों को यहाँ पर निशाना बनाया गया है। तो इस तरह से अभी इस समय जो हालात हैं वो फ़िलहाल समान हैं, किसी भी तरह के हलचल नहीं है, कोई संगठन के लोग इकट्ठा नहीं हैं। लेकिन आप देखिए तस्वीरों में यहाँ पे एक दुकान है, यहाँ पे एक और दुकान को आग के हवाले किया गया है। ये तस्वीर में देखिए तोड़फोड़ की गई है। ये एक होटल है और इसके अलावा यहाँ पे आप देखिए इस तरह से इस पूरे इलाके में, सोहना के इस इलाके में जो है लूटपाट और एक तरह से चीज़ों को बर्बाद किया गया। तो कुल मिलाकर के आप तस्वीरों में वहाँ देखिए एक खिड़की है, खिड़की पे जो है तोड़फोड़ जो है पत्थरबाजी जो है वो ही उसके निशान आप सब तस्वीरों में साफ तौर पे देख सकते हैं। कल जिस तरह से हिंसा इस पूरे इलाके में भड़की थी, फिलहाल यहाँ पे आप देखिए एक ऑटो जो है उसको यहाँ पर जला दिया गया था। ऐसी तमाम ये पूरी लाइन, ये पूरी बेल्ट जो है उस पर जो है एक तरह से तमाम उपद्रवियों ने इसको निशाना बनाया था। वीडियो जर्नलिस्ट जैनेन्द्र के साथ सैयद आमिर हुसैन, न्यूज़ नेशन, सोहना। सोहना में बड़े तादाद में घरों को निशाना बनाया गया, गाड़ियों को निशाना बनाया गया, दुकानों को निशाना बनाया गया और उसकी तस्वीरें अब दिखाई दे रही हैं। कुछ लोग यहाँ पर मौजूद हैं, उनसे बातचीत करते हैं आखिर हुआ क्या था, कौन लोग थे जो यहाँ पर आकर के इस तरह का तांडव करके गए हैं।
सर कोई हालात में कोई दिक्कत नहीं थी, सब ठीक था। जैसे ही अचानक नूंह के हिंसा के बारे में हमको पता लगी, हम सब अपने घरों में ही थे, कोई सारा मन चैन था। कुछ लोग आए प्रोटेस्ट करने के लिए, ठीक है प्रोटेस्ट कर रहे थे मन शांति से, पता नहीं कैसे क्या हुआ अचानक कि हिंसा भड़क उठी और इस कदर भड़क उठी जी जिसके कोई हालात नहीं है। घरों को निशाना बना के, दुकानों को स्पेशल एक कौम के ऊपर टारगेट बना लिया गया। ठीक थी नूंह की घटना थी, नूंह में ठीक थी। हमारे सोहना शहर में आज तक ऐसा कुछ हुआ नहीं आज तक भी। अगर हुआ भी है तो हमारी छत्तीस बरादरी आपस में बैठ के उसको निपटा लिया करती थी। मैं नहीं कह सकता मेरे सोहना शहर की वो भीड़ होगी जी।
इधर ही रह रहा हूँ।
क्या हुआ था कल रात में, कल शाम से रात के बीच में?
बस चौक पे आदमी इकट्ठा हुआ। इकट्ठा होने के बाद में बस इन्होंने देखा इधर से और चार साढ़े चार पाँच बजे करीब बस इधर से चढ़ाई करी और चढ़ाई करने के बाद में पथराव ये वो हाय हुल्ला नारेबाजी ये करते करते इधर से तोड़ फोड़ शुरू करी, फिर उसके बाद में फिर आग लगानी शुरू कर दी।
तो ये लोग बता रहे हैं कि किस तरह से माहौल को जो है ख़राब करने की कोशिश जो है इस इलाके में की गई है।
फिलहाल अभी ताज़ा हालात ये हैं कि पुलिस चौकसी बरत रही है, किसी भी तरह से लोगों को इकट्ठा करने की होने की जो है एक सौ चौवालीस चूँकि लगी हुई है धारा, इसलिए किसी को इकट्ठा न होने की इजाज़त नहीं है और कोशिश ये की जा रही है कि शांति का माहौल बना रहे और पंचायतों से भी लगातार बातचीत चल रही है। वीडियो जर्नलिस्ट जैनेन्द्र के साथ सैयद आमिर हुसैन, न्यूज़ नेशन, सोहना। किस तरह से यहाँ पर आगजनी हुई उस पर हम आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं, लेकिन सोहना के तमाम लोग यहाँ पर मौजूद हैं, उनसे भी बातचीत करेंगे। आ, कल की घटना जो है उसके बाद आज माहौल फिलहाल शांत है, यहाँ पर किसी भी तरह की हलचल नहीं है। कौन सा इलाका है भैया ये?
ये सोहना बाईपास है सर।
सोहना बाईपास है। कल क्या क्या हुआ था, आप थे यहाँ पे मौजूद?
सर हम नहीं थे ना यहाँ पे।
अच्छा, आप नहीं थे। कुछ लोग और भी हैं, स्थानीय लोग, उनसे बातचीत करने की कोशिश करते हैं। ये बताइए कि कल क्या हुआ था यहाँ पे, क्या ये किस जगह पर हम लोग खड़े हैं और क्या हुआ था कल यहाँ?
सोहना बाईपास है जी, यहाँ पे अब देखते रहे हो आप माहौल सारा। दोनों पक्ष को झगड़े की यहाँ संभावना थी पूरी रात।
अभी माहौल शांत है?
फिलहाल तो शांत है और आगे की देखी जाएगी जैसे भी होगा।
अच्छा
हाँ, कल भी खूब गोलियां बजी हैं रात को।
अच्छा, तो आप लोग यहीं रहते हैं, स्थानीय निवासी?
हाँ जी हाँ, यहीं पे रहते हैं कॉलोनी में ही।
अच्छा, तो यहाँ के लोग हैं, स्थानीय निवासी हैं। तोड़फोड़ हुई, क्या नुकसान हुआ है यहाँ पर?
ये नुकसान है तो गाड़ी वगैरह फूक रखी है सारी। आपके सामने जो।
कल जो है गाड़ियाँ फूकी गई, दुकानें फूकी गई यहाँ पर। आ, ये आ, इस गली के अंदर में जो लोग हैं वो भी आ, यहाँ पर उन्होंने, क्योंकि यहाँ पे देखिए पत्थर कितने बड़ी संख्या में यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ तस्वीरों में अगर आप देखेंगे तो आपको दिखेगा कि बड़ी संख्या में पत्थरबाजी यहाँ पर और इसके अलावा ईंट जो है वो चलाई गई। यहाँ पे आप देखिए बोतलों से जो है हमला किया गया। यहाँ पे आप देखिए तस्वीरों में, ये आप देखिए
बहन।
कांच की बोतलों से, ये देखिए इस तरह के इस तरह के कांच की बोतलों को से जो है हमला किया गया। यहाँ पे पत्थरबाजी हुई और कई घरों को भी इसमें निशाना बनाया गया है। यहाँ पे आप तस्वीरों में देख सकते हैं कई घरों को निशाना बनाया गया। आज जो है अब हालात अभी फ़िलहाल सामान्य हैं, लेकिन पुलिस प्रशासन का कहना है कि हालात को सामान्य रखा जाए, इसलिए किसी भी तरह का, ये देखिए हॉस्पिटल है, इस हॉस्पिटल में भी कुछ लोग घुस गए थे बताया जा रहा था, और यहाँ पर भी पत्थरबाजी हुई है। ये तस्वीरों में आप देखिए, ये तोड़ने की, ताला तोड़ने की कोशिश की गई। ये तस्वीरों में देखिए, इस ताले को देखिए, इसे तोड़ने की कोशिश की गई है।
और पयोधी इस वक्त ग्राउंड जीरो से हमारे साथ हमारे सहयोगी रुमानुल्लाह खान जुड़ चुके हैं। सीधे रुमान का रुख करते हैं। रुमान, अभी हालात कैसे हैं, क्या तस्वीर आप देख रहे हैं?
देखिए, फिलहाल हालात तो सामान्य बने हुए हैं लेकिन तनावपूर्ण है। धारा 144 लागू है, तमाम इस इलाके में इंटरनेट सर्विस बंद कर दी गई है। चप्पे चप्पे पे पुलिस प्रशासन तैनात है। जैसा कि न्यूज़ नेशन के दर्शकों को हमने दिखाया कि नूंह इलाके में जो नलगढ़ इलाके का मंदिर था वहां पर किस तरीके से गाड़ियां जली हुई पड़ी हुई थी। ग्राउंड रिपोर्ट न्यूज़ नेशन ने आपको दी है और सीधे तौर पर वहां से अभी गाड़ियों को हटाया जा रहा है। और ये सोना का इलाका है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि तमाम जो घर हैं, जो दुकानें हैं, इनमें आगजनी की गई थी। सामने की तरफ अभी भी धुआं उठ रहा है। प्रशासनिक अमला यहाँ पर तैनात है और वो इस कोशिश में जुटा हुआ है कि जो निशान है यहाँ पर दंगे के, जैसे कि आप सड़कों पे आप देख सकते हैं पत्थर पड़े हुए हैं, इनको साफ कराया जा रहा है क्योंकि अधिकारियों का दौरा अब होने वाला है। तो पुलिस प्रशासन ने जो पड़ी हुई रेहड़ियाँ थी, सारी के सारी ये टूटी हुई जो चीज़ें थी, उनको समेटा है, रास्ते को सामान्य किया जा रहा है, झाड़ू लगवाई जा रही है। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण सवाल ये है कि आखिर इस बात का जवाब कौन देगा कि आखिर ये जो दंगा हुआ इसके पीछे किसकी लापरवाही जिम्मेदार थी, कौन लोग थे दंगा करने वाले और इस दंगे की क्या पहले से साजिश रची गई थी। अगर ऐसा है तो इस साजिशकर्ता जो मुख्य किरदार हैं इस पूरे दंगे के, उनको कब गिरफ्तार किया जाएगा, उनके खिलाफ कब कड़ी कार्रवाई होगी।